नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पर। मैं हूं नीलू व्यास। आज amit shah ट्विटर पर ट्रेंड कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा है कि जो नागरिकता संशोधन कानून था, यानी कि सिटीजन्स, सिटीजन्स अमेंडमेंट एक्ट, उसको वो लागू करेंगे, उसका नोटिफिकेशन जल्द ही आ रहा है और उसको लेकर तमाम लोग अटकलें लगा रहे हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि नोटिफिकेशन अगले हफ्ते ही आ जाएगा। ये कितना बड़ा बयान है और इसका राजनीतिक असर क्या होगा, खासकर उन राज्यों में जैसे कि पश्चिम बंगाल, असम, इन जगह पर क्या होगा, किस तरीके की अफरा-तफरी हो सकती है और ये इस बयान के आज क्या मायने हैं, इसके क्या संकेत हैं। उन्होंने एक टीवी चैनल के कार्यक्रम में उन्होंने ये बात कही है कि लोकसभा के चुनाव के पहले ही CAA लागू हो जाएगा, यानी कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू हो जाएगी और नोटिफिकेशन जल्द आएगा। अब इसी को लेकर आज हम बातचीत करेंगे कि amit shah के इस बयान को कैसे लिया जाए, इसका क्या असर हो सकता है और खासकर जिन राज्यों में मैंने कहा जैसे कि पश्चिम बंगाल, असम, पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी इसका काफी विरोध भी कर रही थी, तो आज इसी को समझेंगे कि आज उन्होंने नोटिफिकेशन की बात वो भी ये कही है कि लोकसभा चुनाव के पहले हम इसको लेकर आएंगे, तो फिर इसके क्या मायने हैं। हमारे साथ इस समय अनिल सिन्हा जी जो कि वरिष्ठ पत्रकार और पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं, हमारे साथ जुड़ रहे हैं। हमारे साथ प्रेम कुमार जी हैं जो कि एडिटर हैं प्रणाम इंडिया के, पॉलिटिकल कमेंटेटर भी हैं, आपका भी स्वागत है। और आज की चर्चा मैं अनिल सिन्हा से शुरू करती हूँ कि आज अनिल जी, गृह मंत्री amit shah ने बिल्कुल खुल्लम खुल्ला इस बात को कहा है कि CAA का कानून जल्द लागू होगा और नोटिफिकेशन भी जल्दी आ जाएगा। तमाम लोग अटकलें लगा रहे हैं कि हो सकता है कि जब model code of conduct announce हो लोकसभा चुनाव के पहले, तो उसके पहले ही ये नोटिफिकेशन सरकार जारी करेगी। तो ये तो फिर इसका मतलब ये हो गया कि बहुत जल्दी CAA भी लागू हो जाएगा। तो इस बयान को आप कैसे देखते हैं? जी
ये देखिए, ये तो पक्का है कि मतलब करीब करीब मुझको लग रहा है कि करेंगे वो, क्योंकि ये सीरीज में अगर आप देखें जैसे यूसीसी उत्तराखंड में किया और राम मंदिर वाला जिस तरह से हुआ है, तो कॉमनल एजेंडा प्राइम एजेंडा है बीजेपी का, अब इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब सवाल ये है कि इसको ट्रिगर और क्या जो मिल रहा है, ट्रिगर इन द सेंस कि इसके लिए जिन मतलब मजबूरी इनकी ये ऐसी हो गई है कि कॉमनल एजेंडा और Modi का जो व्यक्तित्व है, जिसको तान मतलब ही मैन वाला जो जिसको आप कहते हैं कि एक तरह से तानाशाह वाली के, के इमेज, उसी को आधार बनाकर ये चुनाव लड़ना है इनको। अब इसमें ये जो सबका साथ और सबका विकास वगैरह सब चला गया, क्योंकि अगर ये बातें होती तो इस बार के संसद के सत्र में ये श्री राम वो मतलब कैबिनेट ने जो पारित किया, धन उनको धन्यवाद देते हुए उसी तरह का प्रस्ताव संसद में आया। तो ये है कि वन मैन वन पार्टी और वन रूल जिसको आप कहते हैं, उसके तरफ जो है मतलब एक तरह से समझिए कि जो आरएसएस का जो अनफुलफिल्ड एजेंडा है उसकी तरफ बीजेपी बढ़ रही है और उनको लग रहा है कि इसी के आधार पर 24 का चुनाव जीतना है। और मैं ये भी नहीं समझना चाहिए कि वो सिर्फ जीतने के लिए कर रहे हैं, बल्कि वो आगे के लिए भी ऐसा कर रहे हैं कि हिंदुस्तान को एक हिंदू राष्ट्र बनाने की दिशा में अब आरएसएस जो पहले लोगों को लगता था कि उसको कॉन्फिडेंस नहीं है, उसको ये ओवर कॉन्फिडेंस हो गया है, वो चला है कि वो ये सब कर सकती है, माइनॉरिटी को दबा सकती है। उसको ये ओवर कॉन्फिडेंस हो चला है कि जो बहुम जिसको बहुसंख्यकवाद कहते हैं, एक धर्म जो यहाँ का बहुसंख्यक धर्म है हिंदू धर्म, उसको घोषित करे कि वही मतलब उसी के उसी के विचारों और उसके आ, मतलब हित, मतलब उसको हित मतलब कि उसको ये इन्वर्टेड कोमा में रखिए कि जो हित वो बताते हैं कि 1528 से, आज आपने सुना भाषण सुना ही होगा amit shah का कि 1528 से आंदोलन चल रहा है।
जी।
कौन सा आंदोलन चल रहा है? अयोध्या में लखनऊ के नवाबों का जो है, जो अवध के नवाब थे, उनके उनका एक लॉन्ग हिस्ट्री है, जिन जो कि दीपावली भी मनाते थे और फैजाबाद को उन्होंने एक समय के लिए, मुझको मेरा अगर ध्यान गलत ना हो तो कुछ समय के लिए उनकी राजधानी भी थी।
हम्म।
इस तरह का जो एक सिंक्रेटिक जिसको आप कहते हैं, जिसको आप कहते हैं कि सब लोगों को साझी संस्कृति जिसको हम बोलते रहे हैं, उसका एक फैजाबाद गहरा उदाहरण रहा है। और यह आंदोलन इसको 1528 से जोड़ रहे हैं। असल में है ये कि मुसलमानों से जोड़ना है, मुसलमानों से जोड़ना है, तो CAA उसका एक जरूरी हिस्सा है और CAA जरूर वो लागू
नहीं, लेकिन हाँ। बिल्कुल। मैं आपको इसलिए रोक रही थी, मैं आपको इसलिए रोक रही थी कि आज एक ही दिन में, नहीं, मैं आपको इसलिए रोक रही थी दो मिनट के लिए कि मैं बताना चाह रही थी कि amit shah ने
तुरंत ना कर पाए, लेकिन उसके बारे में कुछ न कुछ ऐसा करेंगे जिससे वो जो है।
हाँ, नहीं, आज मैं ये बताना चाह रही थी कि दर्शकों को कि एक ही दिन में आज amit shah ने दो अलग-अलग बयान दिए हैं। पहला उन्होंने कहा है कि एक सेक्युलर स्टेट में आ, किसी भी ऐसे धर्म की जगह नहीं है जो कि, सॉरी, किसी भी ऐसे कानून की जगह नहीं है जो कि धर्म पे आधारित हो। In a secular state there can be no law based on religion. और दूसरी चीज उन्होंने ये कही है कि CAA जल्द ही नोटिफाई किया जाएगा और उसको लागू कर दिया जाएगा लोकसभा चुनाव के पहले। अब मैं प्रेम जी के पास आती हूँ कि प्रेम जी, इसे क्या कहेंगे? बहुत ही आयरॉनिकल सा स्टेटमेंट है, अगर amit shah इस बात को कह रहे हैं तो इसकी क्या रिपरकशंस हो सकते हैं, और खासकर वो राज्य जैसे कि पश्चिम बंगाल, असम, किस तरीके की स्थिति बनती हुई आप देख रहे हैं?
देखिए नीलू जी, जब amit shah कहते हैं कि देश में धर्म के आधार पर कानून नहीं होना चाहिए, तो उनके टारगेट में दरअसल मुस्लिम कोड बिल जैसी बातें होती है, वो कॉमन सिविल कोड से उसको वो ओवरलैप करना चाहते हैं, ये इनके मन में होता है। लेकिन कॉमन सिविल कोड पर जब आप चर्चा सुनिए, उनके तर्कों को सुनिए, तो तर्क ये होता है कि हिंदू सोसाइटी जो है वो तो प्रगति कर चुका है, रूढ़िवाद को तोड़ चुका है, चूंकि इसका इसके लिए कोई कोड बिल नहीं आया संरक्षण देने के लिए, लेकिन इस्लाम को मानने वालों के लिए जो कोड बिल है उस वजह से वहां परिवर्तन नहीं हो सके और वो पिछड़ा हुआ है। तो हम जो भी कॉमन सिविल कोड ला रहे हैं उससे हिंदुओं पर फर्क नहीं पड़ेगा और जाहिर बात है बिना बोले हुए है कि मुसलमानों पर फर्क पड़ेगा। ये बात छिपा नहीं रहे बल्कि खोल करके बता रहे हैं। तो ये क्या है एक
नहीं, लेकिन उन्होंने ये भी कहा, मैं आपको ये भी बता दूं कि साथ में उन्होंने ये भी कहा कि अगर कोई ये कह रहा है कि नागरिकता कानून आ, किसी की नागरिकता ले लेगी, मुसलमानों को डरने की जरूरत नहीं है, तमाम वो बातें उन्होंने कही है साथ में कि नागरिकता कानून को लेकर किसी की भी नागरिकता छिनेगी नहीं, ये भी उन्होंने सफाई दी है, एक स्पष्टीकरण दिया है साथ में इस चीज को बोलने के लिए। उन्होंने कहा है कि जो लोग ऐसा कह रहे हैं वो लोगों को भ्रमित कर रहे हैं, इस तरीके का बयान उन्होंने दिया है।
नीलू व्यास जी, निश्चित रूप से उनकी बात की काट यही है कि आज भी जो बुलडोजर जाता है, बुलडोजर तो चयनित तरीके से जाता है ना, मुसलमानों के घर ही तो बुलडोजर जाता है, जहां कहीं भी उपद्रव होता है हर्जाना वसूलने का की बात की जाती है तो वो तो चुन करके ही जाता है, जबकि कानून में तो ऐसा नहीं लिखा हुआ है। लेकिन जब उसी तरीके से जैसे CAA पास हो जाता है तो CAA में लिखित रूप में है कि जो धार्मिक उत्पीड़न पाकिस्तान या अफगानिस्तान या पहले जो भारत का हिस्सा रहा था उन देशों में जो होता है वहां से के अल्पसंख्यक यानी गैर मुस्लिम उन लोगों को हम अपने यहाँ बुला रहे हैं, तो उसमें मुसलमान नाम छोड़ दिया गया है इसमें डेफिनेटली। तो पहले भी ऐसा नहीं कि हम मुसलमानों को बुला के धार्मिक उत्पीड़न के नाम पे अपने यहाँ सिटीजनशिप दे रहे थे, नहीं दे रहे थे, आज भी नहीं देते। और हम उन लोगों को जो उत्पीड़ित हैं उनको सिटीजनशिप देने में किसी को देश में दिक्कत ही नहीं है। लेकिन लिखित रूप में जब ये बात आ जाती है कि मुसलमानों को छोड़कर बाकी सबको हम यहाँ सिटीजनशिप देंगे जो भारत से बाहर है और धार्मिक रूप से उत्पीड़ित है, तो ये धर्म के आधार पर कानून हुआ कि नहीं हुआ? जब जिस बात को amit shah जी कहने कि नहीं होना चाहिए उसका ठीक उलट उदाहरण है ये CAA। इसको जब हम नेशनल रजिस्टर्ड ऑफ सिटीजनशिप से जोड़ते हैं, nrc से जोड़ते हैं, तब तब क्या होता है कि हर व्यक्ति को ये साबित करना होगा कि हम इस देश के नागरिक हैं। तो इस देश के नागरिक हैं ये साबित करने में जो घुसपैठिया होते हैं और तमाम तरह के लोग होते हैं, तो जाहिर है कि गैर हिंदू ज्यादा है हमारा, जिस तरह से पड़ोसी देशों के साथ है गैर हिंदू ज्यादा है, और तो उनका जब को किसका चेक होगा, किसको कागज दिखाना पड़ेगा? हिंदुओं को तो कागज दिखाने की अनिवार्यता के बावजूद दिखाने की जरूरत है नहीं, क्योंकि वो प्रमाणित है कि हिंदू है तो यही के हैं। लेकिन जहां मुस्लिम है, चाहे कन्वर्टेड हो या किसी भी तरीके से घुसपैठिया हो या विधिवत आए हो, सबको ये बताना पड़ेगा कि हम किस किस्म के मुस्लिम हैं। तो ये बताने के लिए तो सबकी चेकिंग होगी ना। तो इस तरीके से भाई अपने ही देश के नागरिकों को एक बार परीक्षा के दौर से गुजरना होगा कि हाँ हम इस देश के नागरिक हैं, ये बताने के लिए, और वो भी सिर्फ मुसलमानों को गुजरना होगा, क्योंकि साबित करने की जरूरत उनको ही होगी। तो ये जो आप कहेंगे कि नहीं डरने की कोई बात नहीं है, डरने की बात क्या है, सेलेक्टिव ढंग से कोई व्यक्ति अगर बहुत ज्यादा बोल रहा है, ऊंचा बोल रहा है, सरकार के खिलाफ बोल रहा है, तो उसको एनआरसी में ही आप देश के का नागरिक ही मत मानिए, भेज दीजिएगा डिटेंशन सेंटर में। तो ये तो उनके हाथ में, आप लड़ते रहिए कानून।
बिल्कुल, बिल्कुल।
आज तो हम देख रहे हैं कानून से बचाव कहाँ हो पा रहा है। इसलिए डर तो है, डर तो पैदा होगा मुसलमानों में, डर है कि जब बिना वजह इलीगल तरीके से हमारे घर जब ढहा दिए जा रहे हैं तो हमको एनआरसी में हम चेक करने में किसी न किसी पेचीदगी में हमें फंसा करके डिटेंशन सेंटर में भेज नहीं दिया जाएगा, इसकी क्या गारंटी है?
बिल्कुल।
तो ये डर है।
बिल्कुल।
जी।
बिल्कुल, बिल्कुल। अब मैं दीपक कबीर जी के पास आती हूँ, जो कि जाने माने सोशल एक्टिविस्ट हैं, इस समय हमारे साथ जुड़ गए हैं। दीपक, आज अमित शाह ने ये बयान दिया है कि एक सेक्युलर स्टेट में कोई भी ऐसे कानून की जरूरत नहीं है जो कि धर्म पर आधारित हो। फिर उसके बाद उन्होंने जो दूसरा स्टेटमेंट दिया है कि हम जल्द ही नागरिकता संशोधन कानून को लागू करेंगे और जो लोग ये बात कह रहे हैं कि लोगों की नागरिकता छिन जाएगी वो झूठ बोल रहे हैं, गलत कह रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि जिस तरीके से जो बीजेपी का एजेंडा है चल रहा है, पहले राम मंदिर का उद्घाटन हुआ, राम मंदिर बनकर खड़ा हो गया, उसके बाद यूनिफॉर्म सिविल कोड लाया गया है, अब उसके बाद अब ये जो नागरिकता संशोधन कानून है उसको लाने की बात की जा रही है, उसको लागू करने की बात की जा रही है। तो अब क्या माना जाए कि क्या बीजेपी का जो बुलडोजर राज है वो एक तरीके से अब शुरू हो गया है, जो मेजोरिटेरियन एजेंडा था अब उसका जो मेजोरिटेरियन काल है एक तरीके से अब वो शुरू हो गया है, क्योंकि अब तो मैंने देखा है कि उनके बीजेपी के मंत्री हैं वो आजकल हुडीज और टी शर्ट्स पहनते हैं जिसपे कि लिखा रहता है कि हैट्रिक मोदी। अभी मैंने अनुराग ठाकुर की एक तस्वीर देखी थी कहीं पर व्हाट्सएप पर या सोशल मीडिया पर, उस पर हैट्रिक मोदी लिखा हुआ है। तो अगर इतने आश्वस्त हैं, इतने कॉन्फिडेंट हैं ये लोग, तो फिर भारत के लिए अब खतरे वाले दिन है, या फिर हम सोच लें कि नहीं भाई जैसे चल रहा है वैसे चलेगा, जब तक मोदी जी रहेंगे तब तो ऐसे ही चलेगा। जी कबीर।
देखिए नीलू, दो तीन बातें हैं। पहली बात तो भारतीय जनता पार्टी का इस तरह इस तरीके से एजेंडा लागू करते जाना एक शांत चल रहे देश में, ये साबित करता है कि लोकसभा चुनाव जैसा दिख रहा है वैसा उतना आसान उनके लिए है नहीं। सारी प्रोपेगेंडा मशीनरी एक खास तरह का माइंडसेट बना रही है कि मोदी के मोदी की जीत हो चुकी है, कोई सामने नहीं है। ये अपार प्रचार के दम पर, अपार मीडिया के दम पर पैदा किया जा रहा है। इसके साथ साथ अगर उनको इतने ही कॉन्फिडेंट है तो विपक्षी एकता तोड़ने, उसको धमकी देने, नीतीश को अपने साथ जोड़ने या जयंत को करने, ये सब करने की जरूरत नहीं है। इसका मतलब है वो कमजोर हैं और जिन स्टेट्स में कमजोर हैं वहां के अनुरूप वो कार्रवाइयां कर रहे हैं। मतलब भारत रत्न चौधरी चरण सिंह को देना और उसके आधार पर पिघल जाना, ये सारी चीजें मतलब बहुत साफ है कि वो डरे हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी इतनी मजबूत होने के बावजूद, इतने अपार पैसे के बावजूद डरी क्यों है? इसलिए जब चुनाव आता है तो चुनाव जैसा एक पार्टी लड़ने के लिए लड़ रही होती सत्ता की, जो प्रचार में आती सिर्फ वही नहीं आता है, उसकी धज्जियां उड़ाना वाला विपक्ष भी आता है। बहुत से कार्यकर्ता जमीन पे उतरते हैं, बहुत से फैक्ट जमीन पे आते हैं। चुनाव एक्सपोजर होता है बहुत सारी चीजों का। वर्ल्ड बैंक से लेकर आईएमएफ से लेकर चेतावनी मिल चुकी है, भारत कर्जे के महा महा लोड में मतलब झेल रहा है। हर व्यक्ति भयानक कर्जे में आ चुका है, देश की इकोनॉमी खतरे में है। भयानक कर्जे लेके ये जो डेवलपमेंट किया जा रहा है, ये जो भ्रष्टाचार हो रहा है, जिस तरह का क्रोनी कैपिटलिज्म है, वो आखिरकार ये असमानता बहुत खतरनाक होगी, ये कभी भी फटेगी। इसलिए ये सब आएगा। इसको आने की बजाय ऐसे एजेंडे भारतीय जनता पार्टी लाने की कोशिश कर रही है कि विपक्ष उन्हीं बातों में उलझ जाए। वो सीए लागू करें या ना करें वो अलग मसला है, लेकिन सीए की बहस तो शुरू हो जाएगी।
हम्म।
हम सबकी गिरफ्तारियां हुई थी, एजेंडे थे, मुकदमे हैं, वो सब दोबारा चर्चाओं में आएंगे। मीडिया का सारा ध्यान सीए पर होगा, मीडिया का सारा ध्यान राम मंदिर पे होगा, मीडिया का सारा ध्यान मथुरा पे होगा, मीडिया का सारा ध्यान इस तरह की चीजों पे होगा। तो कर्ज की बात, बेरोजगारी की बात, ये दरकिनार हो जाती है। तो मीडिया को भी मसाला मिलता रहे, वो स्टेटमेंट भारतीय जनता पार्टी देती है ताकि जो है वो सारी चीजें ना आए। और इसका मतलब साफ है कि आप हर बार पुलवामा तो नहीं करवा सकते या पुलवामा के दम पे तो जीत नहीं सकते।
हम्म।
तो जाहिर सी बात, और अगर मान लीजिए कि विधान सांसद जिस तरह साउथ का रोल है, सीए का सबसे असम के अंदर, बंगाल के अंदर, इन सब पे सीए को लेकर बहुत कुछ होगा। तो जितनी जगह बहसें शुरू होंगी, प्रदर्शन शुरू होंगे, वहां पे पोलराइज्ड होगा वोट, और ये पोलराइजेशन बीजेपी के लिए जरूरी है हर तरीके से। दूसरी बात जहां तक है, amit shah ने कहा है, तो amit shah के कहने पे या मोदी जी के कहने पे अब कोई बहुत ट्रस्ट या बोलने का मन नहीं करता है, क्योंकि इतने झूठ, इतने इनकी बातों पे ही यकीन नहीं है तो क्या बोला जाए। इन्होंने कहा है कि किसी भी सेकुलर स्टेट में धार्मिक कानून नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
पर एक सेकुलर स्टेट, ये देश स्टेट सेकुलर होता है, लोग तो सेकुलर नहीं है। सेकुलर लोग यहाँ धार्मिक भावनाओं या धार्मिक आस्थाओं के लोगों को एक सेकुलर स्टेट में बांधा गया है। ऐसे में एक सेकुलर स्टेट की ज़िम्मेदारी होती है कि वो बिना धार्मिक बायस या धार्मिक पक्षपात के लोगों को धार्मिक स्वतंत्रता भी दे या अपने धर्म के अनुसार आचरण करने की स्वतंत्रता दे। अब यहाँ पर अगर इसे अभी हम लोग मज़ाक में कह रहे थे कि लखनऊ या दिल्ली या आगरा या कोई भी शहर उठा लीजिए, किसी भी शहर के पॉश कॉलोनी के, मैं कह रहा हूँ पॉश कॉलोनी के पार्क में बने मंदिर और चबूतरे पे बैठ के रिटायर हुए लोग ये बात करते हैं कि वो मस्जिद नजूल पे बनी है, गिरा देनी चाहिए या वो अवैध है।
हम्म।
कोई भी थाना ऐसा नहीं है जहाँ पे मंदिर ना बना हो, वो अवैध नहीं तो क्या वैध है? कोई भी नया से नया पार्क, खेतों पे जो अभी प्लॉटिंग करके गवर्नमेंट डेवलपमेंट अथॉरिटी ने पार्क बनाए हैं नए, उसके अंदर मंदिर बन चुके हैं और उसके अंदर बाकायदा मीटिंग्स होती हैं।
हम्म।
और वहाँ पे बैठ के कहा जाता है क्या वैध है क्या अवैध। तो भारत सेकुलर स्टेट अब संविधान में है, ज़मीन पर नहीं है।
बिल्कुल।
और ऐसे में उनका ये कहना जो अभी हमारे पूर्व साथी बोल रहे थे कि सारा ज़ोर हिंदू, अगर मान लीजिए मेरे पास एक भी कागज़ नहीं है और मैं जाऊँगा दिखाने तो नहीं भी निकलेगा, तो हमारे पास ये आत्मविश्वास है, हम कह देंगे तुम्हारी ऐसी तैसी हम कैसे मान लें, तो हमें बताओ कि ये हमारा देश है। और अधिकारियों के अंदर ये नैतिक साहस नहीं होगा कि आपसे कहें कि बिना कागज़ के हम आपको भी अवैध मानेंगे, ये है ही नहीं। जिस तरह से भारत की पुलिस वाले कार सेवकों के आगे या उसके आगे नतमस्तक हो जाते कि ये तो आपस का मसला है, ये सारा दारोमदार मुसलमानों पर आ जाएगा। और वही उनका डर है कि उनको परेशान किया जा सकता है, उनको प्रताड़ित किया जा सकता है, उनके लिए नियम लागू हो जाएँगे जो नियम आप पर लागू होते हुए भी नहीं होते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तीसरी सबसे बड़ी बात होगी कि भारत एक मतलब सीए का जब विरोध हो रहा था तो उसमें एक बहुत बड़ा रीजन था कि सीए की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप किसी को अगर नागरिकता देना चाहो तो ऐसे ही दे सकते हो, पहले भी देते रहे हैं, भारत में प्रोविज़न मौजूद है।
हम्म।
और परेशानों को अगर मदद करना चाहोगे तो करोगे, नहीं करना चाहोगे तो बॉर्डर सील कर दो, खत्म करो। अवैध लोग हैं उनकी जांच होगी, लेकिन आप जो है देश के हर जगह सीए लाना या नागरिकता रजिस्टर तैयार करने का मतलब हो गया कि अगर ईमानदारी से ये करते हैं तो ये देश 10 साल तक लोगों के जांच ही करता रह जाएगा। जिस देश में अभी आधार कार्ड सबको नहीं मिल पाए हैं, जिस देश में अभी वोटर आईडी नहीं मिल पाए हैं, जिस देश में अभी बहुत सारे राशन कार्ड नहीं मिल पाए हैं, उसके लिए लोग लड़ते हैं, भूख हड़तालें करते हैं कि हमें राशन दिया जाए। वहाँ पे तीन तीन चार चार पुश्तों के कागजों की जांच होना और उसकी कौन तहसीलदार, और एक परमिट राज ऐसा आ जाएगा कि हर तहसीलदार, हर पटवारी, हर लेखपाल, कितनी घूसखोरी होगी, कितने करोड़ की आबादी है, जब अभी नॉर्मल मुकदमे लेखपाल नहीं हल कर पा रहे हैं, तहसीलदार कुछ कर नहीं पा रहे हैं, तो इस देश में क्या होगा? अगर ईमानदार हैं तो ये कर नहीं पाएँगे।
बिल्कुल।
10-15 साल तक लोग सिर्फ और सिर्फ अपने कागजों को बनवाने में जूट जाएँगे। जिस देश में आप कोविड देख चुके, आप इलाज नहीं दे पाए, आप अस्पताल नहीं दे पाए, वहाँ पे आप ये क्या सिस्टम ला रहे हैं?
हम्म। यानी कि कुल मिलाकर दीपक नहीं तो क्या इस नहीं।
तो सीए अपने आप में जो पहले विरोध हो चुका था, वो इन मुद्दों पे था, गलत था, लेकिन अभी भारतीय जनता पार्टी वो सारे काम करेगी जो मीडिया को ऐसा मसाला दे सकें, ऐसी जनता के अंदर बहसें पैदा कर सकें कि भारत कितने कर्जे में है, बेरोजगार कितने ज्यादा हो चुके हैं, क्या दिक्कतें हैं, उस पर बात आए।
नहीं, लेकिन दीपक इस बयान से जो मैं आपसे पूछ के एक मिनट में बस आप जवाब दीजिएगा, उसके बाद फिर मैं अंतिम कमेंट के लिए अनिल जी और प्रेम जी के पास जाऊँगी। दीपक की मुझे ये बताइए कि क्या इस बयान से अमित शाह का पूरा जो सोशल मीडिया है और जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो इस बात को लेकर बड़ी खबर बता रहा है कि देखिए बड़ा ऐलान अमित शाह का, बहुत बड़ी घोषणा उन्होंने जैसा लगता है कर दी है, तो क्या इस बयान से या इस घोषणा से आपको लगता है कि आने वाले दिनों में अफरा तफरी का माहौल होगा? बहुत संक्षेप में, उसके बाद फिर मैं अनिल जी और प्रेम जी।
नहीं, मुझे लगता है हो, ये पैदा करने की कोशिश करेंगे पर होना नहीं चाहिए। एक सिंपल सी चीज है, मान लीजिए लखनऊ के 20 लाख लोग नहीं दिखा पाते हैं कागज, तब क्या करेंगे?
जी।
मान लीजिए 20 लाख लोग नहीं दिखा पाते, नहीं निकलेंगे, 5 लाख लोग नहीं दिखाते, 1 लाख लोग नहीं दिखाते हैं एक शहर के अंदर, क्या करेंगे?
हम्म।
1200 करोड़ खर्च हुए हैं एक डिटेंशन, डिटेंशन सेंटर बनाने में, वो कहाँ रखेंगे उनको, क्या खाना खिलाएँगे, कैसे सुरक्षा करेंगे, कहाँ ले जाएँगे?
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
नहीं होंगे कागज, आदिवासियों के कागज नहीं होंगे, बाढ़ जो घुमक्कड़ प्रजातियाँ उनके पास कागज नहीं है, अति गरीबों के पास नहीं है कागज, क्या करेंगे?
हम्म।
तो ये और करेंगे क्या, उनका फांसी पे चढ़ा देंगे, तोप के आगे बाँध देंगे?
हम्म। हम्म।
तो जब आपके पास कोई सॉल्यूशन ही नहीं है, कोई सिस्टम ही नहीं है इस किस्म का, तो ये सिर्फ एक सनसनी पैदा करना है और ये कुछ लोगों को परेशान करना है।
<clears throat> हम्म।
जैसे वो चुनाव आ रहे हैं तो मुसलमानों के मोहल्ले में चले गए, वहाँ जाँच करने लगे और कहा ये है खतरा है और तुम्हारे पास छापा पड़ रहे हैं, और वो बेचारे भाग गए कहीं कुछ, ये सब करना होगा।
हाँ।
ये एक तरीके का चुनाव के पहले अफरा तफरी पैदा करना है।
जी।
इसका सुसंग अगर इतना ही है तो ये सर्वदलीय बैठक बुलाएँ और सर्वदलीय बैठक में डिस्कस करें कि हम ये ये प्रोसेस करना चाहते हैं, क्रॉस क्वेश्चन होंगे वहाँ पे, और उसके अगर देश का हित चाहते हैं, लेकिन अगर देश का हित नहीं चाहते हैं, अफरा तफरी करना चाहते हैं, तो वो चुनावी लाभ के लिए है, लेकिन और कुछ नहीं कर पाएँगे।
हम्म। जी, ठीक है।
जी।
बिल्कुल, आपने कहा कि अफरा-तफरी का माहौल हो सकता है वो, लेकिन मैं थोड़ा-सा दूर की कौड़ी देख रही हूँ अनिल जी, और उस पर आप अगर मैं गलत हूँ तो आप उसको करेक्ट कर सकते हैं कि क्या ये एक अ, एक हथकंडा भी हो सकता है बीजेपी को, क्योंकि कई लोग इस बात को लेकर आरोप लगा रहे हैं कि देखिए अभी आप देखिएगा कि वोटर्स लिस्ट से कई लोगों के नाम गायब हो जाएँगे, बहुत सारी चीजों को लेकर आशंका बत-, अ, बताई जा रही थी। तो अगर ये नियम और कानून ये लागू हो जाता है तो क्या ये भी एक स्थिति पैदा हो सकती है कि भाई जिनके पास कागज ही नहीं है उनको आप बाहर कर दोगे, जाहिर सी बात है कि उनके वोटर्स लिस्ट से नाम कट जाएंगे। क्या आप बीजेपी का कोई फायदा आप इस, इस चीज से होता हुआ देख रहे हैं? बहुत संक्षेप में जवाब दीजिएगा। जी।
देखिए, ये हथकंडा नहीं है, ये रियल, ये रियल मतलब चैलेंज उन्होंने किया है, जो सेकुलर स्टेट को डायरेक्ट लगातार चैलेंज कर रहे हैं और मुसलमानों को डरा रहे हैं, वो रियल है, ये थ्रेट रियल है।
हम्म। हम्म।
इसको ये हम लोग ना समझें कि ये चुनावी हथकंडा है और इस इतना ही नहीं है, एक रियल थ्रेट जो है वो मुसलमानों का हो। और सही है, मैं प्रेम कुमार जी से, बुलडोजर है, बाकी जो दमन चल रहा है अभी अल्पसंख्यकों का, उससे जोड़कर इसको देखना चाहिए। और चुनाव के समय में ये उनको भयभीत करना चाहते हैं, निश्चित तौर पर इसका चुनावी फायदा लेना है उनको और पोलराइज करने करने का काम करना चाहते हैं। और ये काम उनको जिन स्टेट्स में उसको ज्यादा मतलब जो बॉर्डर स्टेट्स है वो वहां करना चाहते हैं, इसलिए इसको रियल थ्रेट दिया है, थ्रेट है मुसलमानों के लिए। और देखिए उसका फायदा, मतलब उसको जरा समझिए उसको पॉलिटिक्स को, कि इसके बारे में जिस तरह से पोलराइज कर, जिस तरह का चैलेंज अपोजिशन के सामने उन्होंने रखा है, उसके लिए अपोजिशन तैयार नहीं है, क्योंकि अगर वो इस इसका जवाब देने में लगेगी तो पोलराइजेशन की जो उनकी पिच है उसी में पर खेलना शुरू करेगी, तो उसको अवॉइड करेंगी। और ओवैसी जैसा आदमी जो उनके लिए काम करता है वो इसको उठाएगा, तो पोलराइजेशन के काम को वो बढ़ाएगा, तो इससे उनको एक पोलराइजेशन की बेनिफिट मिलेगी। दूसरा मैं ये बता रहा हूं आपको कि अब जो एजेंडा है, मतलब चुनाव का जो पोल जिसको कहते हैं कि जो एजेंडा है, उसमें वो लाना चाहते हैं इसको मेन एजेंडा में हिंदुत्व को, जो राम अभी जिस तरह से संसद में पारित किया रहा, उनको बधाई देने का, अभिनंदन का क्या कहते हैं प्रस्ताव, और उसी तरह से जो है बाकी जो चल रहा है, तो ये वो चाह रहे हैं कि किसी तरह स्पीच पर इसको अवॉइड करने, लेकिन सीए एक रियल चैलेंज है, उसको भी जो सेकुलर पार्टीज है, Congress, Samajwadi party, communist party, उसको कैसे मीट करती है, और चैलेंज जो मुद्दा बताया अभी कबीर साहब ने, वो मुद्दे को पर कैसे लाती है, ये एक रियल चैलेंज, मतलब दोनों एजेंडा के रूप में भी और सेकुलर स्टेट पर जो उनका अटैक है, दोनों के लिए एक रियल थ्रेट है ये उनका इनकी घोषणा।
ठीक है।
इसको अनरियल नहीं मानना चाहिए, सिर्फ हथकंडा नहीं मानना चाहिए।
जी, अब मेरा जो अंतिम सवाल है प्रेम जी, बहुत संक्षेप में उसका जवाब दीजिएगा कि अब विपक्ष क्या करेगा? अब इस तरीके के मुद्दे अगर वो लेकर आएंगे तो विपक्ष के पास क्या आ, इसका काउंटर है? और दूसरी बात यह है कि इस पूरे बयान का आप असर अगर चुनाव से इसको जोड़ा जाए तो आप क्या देखते हैं? जी, बहुत संक्षेप में। हाँ।
नीलू जी देखिए, इसकी प्रतिक्रिया से ही बीजेपी को उम्मीद है। बीजेपी ये जो लेकर आ रही है तो इसकी जो प्रतिक्रिया होगी और उस प्रतिक्रिया से जो काउंटर प्रतिक्रिया होगी, रिवर्स रिएक्शन, उस रिएक्शन रिवर्स रिएक्शन को ही वो वोट में बदलना चाहती है। तो इसका अब एकमात्र तरीका विपक्ष के लिए है कि चुनाव भी है और इस मुद्दे का सामना भी करना है। तो इसमें मुझे यही लगता है कि विपक्ष बोले कि हमारी सरकार आएगी तो हम निरस्त कर देंगे सी ए ए एन आर सी, इनका बहुमत है, ये कर रहे हैं, हमारा बहुमत आएगा हम अपनी करेंगे। यही बोल करके काउंटर, हम लड़ने नहीं जा रहे हैं, हम हमारे पास चुनाव है, इनके पास सरकार है, इनको जो करना है करे। अब चुनाव नजदीक है, हम जनता हमें जब इजाजत देगी तो हम जनता के हित में व्यापक फैसले करेंगे। इस हिसाब से आना होगा, कन्फ्रंट करने का रास्ता चुनाव से पहले छोड़ना पड़ेगा। जी।
ओके, तो चलिए आज एक बयान ऐसा दिया है जिसको कि ऐसा लगता है कि इससे अफरा तफरी तो होगी, लेकिन बीजेपी उसको अपने फायदे के लिए, पोलराइज करने के लिए एक डिविसिव एजेंडा ला रही है। और सिर्फ यही नहीं, लगातार डिविसिव एजेंडा पर बीजेपी बनी हुई है, चाहे राम मंदिर के उद्घाटन का जो समारोह हो वो हो, चाहे यूनिफॉर्म सिविल कोड बिल जो उत्तराखंड में आया है वो, और अब नागरिकता संशोधन कानून जिसकी बात ये कही जा रही है कि जल्दी उसका नोटिफिकेशन आएगा और जल्द ही उसको लागू किया जाएगा। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि ऐसे कानून को लागू करने के पहले क्या मोदी जी या अमित शाह एक सर्वदलीय बैठक बुलाएँगे, क्या पूरे देश को बताएँगे कि आखिर इसको कैसे इंप्लीमेंट किया जाएगा, क्या वो एश्योरेंस देंगे कि मुसलमानों को प्रताड़ित नहीं किया जाएगा, माइनॉरिटीज सेफ रहेंगी, उन, उनके घर वो बेघर नहीं होंगे, क्या ये सब एश्योरेंसेस उनको नहीं देने चाहिए, ये जानते हुए कि अगर ये सारी चीजें ऑलरेडी पब्लिक डोमेन में है कि ये हो सकता है, तो क्या प्रधानमंत्री राष्ट्र के नाम संबोधन करके क्या ये बात नहीं कह सकते? इसी सवाल के साथ मैं आज की चर्चा को खत्म करती हूँ। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया Anil ji, Prem ji, thank you so much for joining. और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा, फीडबैक दीजिएगा और बने रहिएगा मेरे साथ News Launcher पर। Thank you.